Welcome student. The topic of our lecture is Ascochyta Blight of Gram. चने का एस्कोकाइटा ब्लाइट डिजीज। यह रोग जो है विश्वव्यापी रोग है और जहाँ भी ग्राम की फसल, चने की फसल बोई जाती है वहाँ पर ये रोग पाया जाता है। भारतीय उपमहाद्वीप में ये जो है सामान्यतः north west part, north west part उसमें पाया जाता है, जैसे इंडिया, पाकिस्तान वगैरह उसमें पाया जाता है। और भारत की बात करें तो यह रोग जो है पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, बिहार और राजस्थान, यहाँ पर जो है कॉमनली सामान्यतः ये रोग पाया जाता है। इस रोग के सिम्टम्स हमें इस तरह से नज़र आते हैं। Infected leaves, infected leaf, infected stem, infected pod. इस तरह से इस पोड के ऊपर कंसंट्रिक रिंग के रूप में ये सिम्टम्स दिखाई देते हैं। इसी तरह से लीव्स पर जो है सर्कुलर और इलोंगेटेड लेसन्स और स्पॉट हमें इस डिजीज़ में नज़र आते हैं। इस डिजीज़ में पौधे के सारे भाग, जो भी एरियल पार्ट होता है वो प्रभावित होता है, उसे अटैक्ट या संक्रमित रहते हैं। और इसमें लीफलेट के ऊपर ब्राउन कलर्ड राउंड और इलोंगेटेड लेसन्स, ये लीफलेट है, इस पर जो है राउंडेड या फिर इलोंगेटेड, यहाँ पर इस तरह से ये इलोंगेटेड हो सकते हैं या फिर ये राउंडेड स्पॉट लेसन्स जो है इसके अंदर दिखाई देते हैं। और ये जो ब्राउन कलर के जो स्पॉट है वो स्पॉट अपने चारों ओर एक ब्राउनिश रेड मार्जिन, एक भूरे लाल कलर के मार्जिन द्वारा स्पॉट है और स्पॉट चारों तरफ से ब्राउनिश रेड मार्जिन से कवर्ड रहते हैं, चारों तरफ से घेरे हुए रहते हैं। और अगर हम ग्रीन पोड्स की बात करें तो इसके में इसके ऊपर भी लेशन जो है हमें नज़र आ रहे हैं और ये पूरी तरह से सर्कुलर और ये जो है चारों तरफ से डार्क मार्जिन जो है इस सर्कुलर लेशन के चारों तरफ से ये डार्क मार्जिन हमें दिखाई दे रहे हैं। और ये डार्क मार्जिन जो है किस रूप में है, कंसंट्रिक रिंग के रूप में, संकेंद्री जो है वलय के रूप में ये हमें नज़र आते हैं। और ये वलय एक्चुअली क्या होती है कि ये जो है ब्लैक डॉट लाइक पिकनिडिया, ये सारी सारी जो है यहाँ पर ये इसकी एसेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडी पिकनिडिया है। ये हमें जो है इस कंसंट्रिक रिंग में जो है सर्कुलर वे में जो है हमें नज़र आती है। और इस पोड के अलावा जो है स्टेम और पीटियोल, उस पर भी हमें ब्लैक और डॉट्स जो है काले रंग के जो है डॉट्स धब्बे दिखाई देते हैं। और ये देखिए आप, ये स्टेम, ये यहाँ पर ये पूरा जो है यहाँ पर ये पूरे लेशंस और धब्बे इस स्टेम पर भी बन गए। इसी तरह से पीटीओल के ऊपर अगर लीफ देखें तो इसकी पीटीओल पर भी जो है हमें स्पॉट नज़र आते हैं। और अभी हम देखते हैं कि जो लेशियंस होते हैं, जो इस पर स्पॉट बनते हैं, जो धब्बे बनते हैं, विक्षत बनते हैं, वो स्टेम के चारों तरफ गर्डलिंग कर लेते हैं। जैसे स्टेम है चारों तरफ से गर्डलिंग कर लेंगे और गर्डलिंग करने के बाद में जो इसका ऊपर वाला पोर्शन होता है इस गर्डल के, वो सारा तुरंत ही जो है नष्ट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। तो इस तरह से ये लेशियन जो है वहाँ के टिश्यूज़ जो है नष्ट हो जाते हैं और जो अबो पार्ट होता है इसके ठीक ऊपर वाला भाग है वो नष्ट हो जाता है। अब जैसे जैसे डिजीज़ आगे बढ़ती है, डिजीज़ प्रोग्रेस करती है, तब क्या होगा कि इस फील्ड में जो प्लांट्स है ग्राम की, उस पर drooping effect, drooping and wilting patches हमें नज़र आते हैं। ड्रूपिंग एंड विल्टिंग पैचेस नज़र आते हैं फील्ड में। तो ये जो है अगर ड्रूपिंग और विल्टिंग सिम्टम्स हमें नज़र अगर दिखाई दें तो इसका मतलब वो डिजीज़ काफ़ी आगे बढ़ चुकी है और वो प्लांट जो है पूरी तरह से विल्ट हो जाता है। और यह जो रोग है Ascochyta Blight डिजीज़ जो है, नम वातावरण में अगर मौसम में नमी है तो काफ़ी तेज़ी से ये फैलता है। इन वेट वेदर काफ़ी जो है नम वातावरण में काफ़ी तेज़ी से फैलता है। तो इसके सिम्टम्स, उसके बाद हम कॉजल ऑर्गेनिज्म की बात करें, इसके पैथोजन के बारे में बात करते हैं। इसका पैथोजन है Ascochyta रैबी, Ascochyta रैबी। और इसको हम पहले जो है इसका पुराना नाम था फाइलोस्टिक्टा, फाइलोस्टिक्टा रैबी और फोमा रैबी। और इसकी परफेक्ट स्टेज है एस्कोकाइटा की माइकोस्फेरिला रेबी, इसकी परफेक्ट स्टेज है जो एस्कोमाइसिटीज क्लास के अंदर आती है। अब हम इसके माइसीलियम को देखें। Ascochyta, Ascochyta का जो माइसीलियम होता है वो ब्रांच्ड, सेप्टेट और hyaline to brownish, brownish colour का माइसीलियम। और इस, ये माइसीलियम जो है आगे चल करके और एक फ्लास्क पिकनिडिया का निर्माण करता है। और ये पिकनिडिया जो है एम्फीजिनस होती है। कैसी होती है? एम्फीजिनस होती है, लीफ की दोनों सरफेस पर बनती है और गहरे भूरे रंग की, dark brown, spherical to subglobose, spherical to subglobose. तो पिकनिडिया कैसी हुई? Amphigenous, dark brown, spherical to subglobose. अब इस पिकनिडिया में जो है पिकनिडियोस्पोर बनेंगे और ये पिकनिडियोस्पोर कैसे होंगे? हाइलिन, ओवल टू ओब्लोंग। की जो स्पोर बन रहे हैं इसके अंदर ये हाइलिन टू Hyaline, oval to oblong, oblong और स्ट्रेट और स्लाइटली कर्व्ड, या तो सीधे होते हैं या फिर हल्का सा इसके अंदर कर्व पाया जाता है। और जनरली जो है ये सिंगल सेल रहती है, इसके अंदर सेप्टा नहीं पाया जाता है, लेकिन कई बार जो कुछ कभी कभार जो है इसके अंदर जो है एक सिंगल सेप्टेड कंडीशन जो है इसके अंदर पाई जा सकती है। तो इस तरह से ये एसेप्टेट और राउंडेड एट एंड्स, अपने सिरों पर जो है ये राउंडेड होते हैं, एक्यूट नहीं होते हैं। तो ये पिक्निडियो स्पोर। और अब हम बात करते हैं कि जो मॉइस्चर पिक्निडिया है, जो नमी युक्त पिक्निडिया है जिसमें नमी है, वो फिर क्या करेगा कि पिक्निडियोस्पोर को रिलीज करेगा मांस के रूप में, और फिर वो जो है in the form of horn like structure cirrus, वो जो है एक सींग की तरह स्ट्रक्चर बनती है और जिसे हम कहते हैं साइरस, उसके रूप में जो है ये एक मांस के रूप में जो यहाँ से पिक्निडियोस्पोर ये पिक्निडिया रिलीज करती है। और स्पोर जो है काफ़ी समय तक अपने आप को वाइबल रखते हैं, ऐसा नहीं कि इसका जो है लाइफ स्पान शॉर्ट होता है, काफ़ी लंबे समय तक ये अपने आप को सर्वाइव बनाए रखते हैं। और फिर जो है ये पिक्निडियोस्पोर क्या करेंगे कि रेन ड्रॉप के द्वारा, कि विंडी वेदर में जो है रेन ड्रॉप या बारिश की बूंदें जो स्प्लैशिंग उसके द्वारा जो है यहाँ से बिखर जाते हैं, या फिर जो है कि दो प्लांट्स उसके बीच की जो लीव्स उनकी आपस में कांटेक्ट होने से तब भी जो है यहाँ से पिक्निडियोस्पोर डिसेमिनेट होते हैं, या फिर जो है ह्यूमन बीइंग के द्वारा भी जो यहाँ से डिसेमिनेटेड हो सकते हैं पिक्निडियोस्पोर। तो ये causal organism. Next disease cycle, रोग चक्र हम देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि डिजीज़ जो है वो सॉइल बॉर्न और सीड बॉर्न दोनों ही है, सॉइल बॉर्न और सीड बॉर्न, मृदोड और बीजोड दोनों ही प्रकार के जो है ये डिजीज़ है। और इसमें जो प्राइमरी इन्फेक्शन के जो है मोटे तौर पर दो सोर्स पाए जाते हैं, two major sources of survival and sources of primary infection, कि प्राथमिक संक्रमण के दो जो है स्रोत है इसके अंदर कौन कौन से, कि जो हार्वेस्टिंग के बाद जो खेत में फसल पड़ी है उस फसल में जो है जो पैथोजन है उसके रूप में कि crop debris left in the field after harvesting, कि जो रोगग्रस्त पौधे के अवशेष पड़े हैं उसके रूप में पाई जाती है, या फिर इन्फेक्टेड या इन्फेस्टेड सीड, संदूषित या संक्रमित बीजों के अंदर या बीजों के ऊपर जो है ये प्राथमिक इनोकुलम जो है निवेश द्रव्य पाया जाता है।
और इन दोनों में से कि जो क्रॉप डेब्रिस पड़ा है या फिर इन्फेस्टेड और इन्फेक्टेड सीड है, इन दोनों में से जो वाइटल सोर्स होता है प्राइमरी इनोकुलम का वो होता है सीड होता है। इन दोनों में से सीड जो है वो प्राइमरी इन्फेक्शन के लिए ज़्यादा इफेक्टिव रहते हैं। और ये जो फिर माइसीलियम बनेगा वो माइसीलियम जो है किसमें प्रेजेंट रहता है, सीड कॉट और कॉटिलिडॉन्स ऑफ सीड। बीज के जो है सीड कॉट के ऊपर रह सकते हैं, कॉटिलिडॉन्स के अंदर रह सकते हैं। अब सेकंड इन्फेक्शन की बात करें तो सेकंड इन्फेक्शन किसके द्वारा होगा, पिक्निडियोस्पोर के द्वारा। पिक्निडियो बीजाणु के द्वारा इसके अंदर जो है द्वितीयक संक्रमण होगा और पिक्निडियोस्पोर जो है बनते हैं पिक्निडियम के अंदर, वो पिक्निडियम जो है वहाँ से डिसेमिनेट होंगे। ये स्पोर किसके द्वारा, रेन ड्रॉप के द्वारा हो सकते हैं, या फिर जो पत्तियाँ होती है आ, पास की स्थित तो पास की दो जो पत्तियाँ होती है उन पत्तियों के बीच में कांटेक्ट होने से भी जो है ये डिजीज़ का जो सेकेंडरी इन्फेक्शन हो सकता है। या फिर एनिमल का मूवमेंट, फील्ड में जो है एनिमल का मूवमेंट होता है, उस एनिमल के मूवमेंट से भी जो यहाँ से एक होस्ट से जो है दूसरे होस्ट तक जो है इस पैथोजन का मूवमेंट हो सकता है और सेकंड इन्फेक्शन कोज करता है। अब हम देखते हैं कि जो कुछ दो इलाके हैं, एक वह इलाका जहाँ पर हॉट समर और रेनी सीजन क्रॉप सीजन के साथ रहती है, कि दोनों ही सीजन पाई जाती है, alternate hot summer and rainy season. Hot summer और रेनी सीजन एक दूसरे फॉलो करते हैं। वहाँ पर पैथोजन ज़्यादा समय तक सर्वाइव नहीं करता है, नहीं करता है। उसका कारण ये है कि जहाँ क्रॉप डेब्रिस वो जो है रेंस में जो है क्या हो जाता है, जल्दी डिकम्पोज हो जाता है। Crop debris decompose rapidly due to rains. तो जहाँ पर हॉट समर और रेनी सीजन दोनों ही होते हैं कंटिन्यू अल्टरनेट के फॉर्म में, वहाँ पर ये पैथोजन ज़्यादा समय तक, ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए सर्वाइव नहीं करता है। लेकिन जहाँ क्लाइमेटिक कंडीशन दो क्रॉप के बीच में काफ़ी शुष्क है, सूखी है, ड्राई है, वहाँ पर ये पैथोजन काफ़ी लंबे समय तक अपने आप को सर्वाइव बनाए रखता है। तो एक एनवायरमेंटल और क्लाइमेटिक कंडीशन भी जो है इसके सर्वाइवल में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो ये disease control. Next control measure हम देखते हैं, several physical and cultural practices, भौतिक और कर्षण क्रियाएं, physical and cultural practices help in reducing the diseases. Which type of activities, which type of practice, like use of disease free seeds, disease free seeds, crop rotation, field inspection, choice of sowing date, proper adjustment of row direction and row spacing. जो कतारें बनती है फसल की उसके बीच की जगह है और जो है रो की डायरेक्शन की प्रॉप उसका जो है प्रॉपर एडजस्टमेंट और बुआई का जो है तारीख जो है उसकी अपनी choice, proper choice, field inspection, proper visit, crop rotation, फसल चक्र, ये सारी सारी जो फिज़िकल और कल्चरल प्रैक्टिसेस है उसके द्वारा भी हम काफ़ी हद तक जो है इस डिजीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, काफ़ी कम कम कर सकते हैं। Removal and destruction of dead crop debris, intercropping of gram with cereals की जो है क्रॉप डेब्रिस को नष्ट कर दें, वहाँ से हटा दें और ग्राम का जो है चने का सीरियल के साथ में इंटरक्रॉपिंग हो और डीप प्लग डीप प्लगिंग अगर गहरी जुताई करें तो जो है काफ़ी वो इफ़ेक्टिव जो है मोड रहता है कि इस डिजीज़ को हम कंट्रोल कर सकें। इसके अलावा हम सीड को जो है सनलाइट में 15 डेज़ के लिए अगर हम एक्सपोज करें तो भी डिजीज़ को रिड्यूस कर सकते हैं, इसके पैथोजन को हम कम कर सकते हैं। इसके अलावा ऑर्गेनो मर्क्यूराइड्स के द्वारा सीड ट्रीटमेंट, ऑर्गेनो मर्क्यूराइड्स जैसे एग्रोसोन है, कॉपर सल्फेट है, थायरम है, Agroson, copper sulphate and thiram, इसके द्वारा अगर हम सीड ट्रीटमेंट करें तो भी हम डिजीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा डिजीज़ रेजिस्टेंट वेराइटीज़, रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली जो किस्में हैं वो किस्में कौन कौन सी है? I L C, I L C one eighty three, I L C two hundred, I L C, I L C one eighty three and I L C two hundred, ये कुछ रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली किस्में हैं और इनको उगाने से जो है डिजीज़ को हम कंट्रोल कर सकते हैं। इस पर पैथोजन का आक्रमण जो है काफ़ी कम होता है। तो ये हमारा जो है Ascochyta blight of gram disease complete हुई। Thank you.